कि जिन्दगी मौत ना बन जाए संभालो यारो जिन्दगी मौत ना बन जाए संभालो यारो सो रहा चैनों अमन मुझकिलों में है वतन सो रहा कैसे है सब लोग मजे में रहिए मस्ती में रहिए खूब खाईये खूब पढ़िये है रहा और गर्भी का मौसम आ गया है वोली विजमाप्त हो गया है जुट जाए अपने अपने काम में आज का वीडियो बहुत इंपोर्टेंट है बहुत खास है हम अलजेवडा का एक पढ़ना है जो तीसरा चैप्टर होता है किताब के मुधारिफ तो चलिए आज हम तीसरा चैप्टर सुरू करने बाले है मैट्रिक्स इस वीडियो में आपको बताया जाएगा मैट्रिक्स क्या होता है मतलब मैट्रिक्स के मतलब को समझाने के लिए मैट्रिक्स का डेफिनी सब्जू है सूर्ज को समझने के साद़र मैं और रोज को ही हमें जाना होगा जैसे आपैसों रोज एंड इंड कोलम्स का मतलब समझना होगा यह क्या होता है क्या होता है क्या हूं हम एकदम सीधा सीधी एक जाब कूल देते हैं आप रात में बिस्तर पर सोते हैं तो यह स्वया हुआ पोजीशन है इसको समझ लेजिए कि आप एक रोका निर्मान करते हैं ठीक है समझने के लिए बता रहे हैं और सुबह जागने के बाद इस तरह से अपने बिस्तर पर यह एक कोलों को निरूपीत करता है ठीक है billion इसको बहर्तिकल पर आ頭 करते है अभी हम मैं आप मेरे हां करना कर रोक देख सकते हैं ढ्रो कि इस रोज पंझा 56 रेकाए हैं आग्ली जी मीन कहते हैं। लाइंज, 36 रेखा है, R1, R2, R3, dot, dot, आगे R4 भी हो सकता है, R5 भी हो सकता है, जितना जरुदोत होगा, उतना पंक्ती हम लोग बनाएगे, तो R1, R2, R3 को रोज कहते हैं, इसे M से परकट करते हैं, इस चैप्टर में, मैट्रिक्स चैप्टर में, हम लोग रो को M से परकट क जब M का मानन 2 लिख देंगे, इसका मतलब आपको समझना है, 2 पंक्तिया, M बना और 5 लिख देंगे, तो आपको समझना है, 5 पंक्तिया, ऐसा ऐसा पंक्तिया, ऐसा पंक्तिया, चली, तो अब ही यहां पर देख सकते हैं, यह R1 हो गया, यह आपका R2 हो गया, यह आपको R3 ह गया अब डॉर्ट कर दिया गया है आप नीचे आप चाहेंगे तो आर भोर भी हो जाएगा आप चाहेंगे तो आर फाइब भी हो जाएगा जितना जरूरत होगा उतला तो इस तरह का जो लाइन है उसको हम रो कहेंगे अब एक कॉलम्स अस्तम का हिंदी अस्तम उदागर देखाओ c1, c2, c3, dot, dot को कॉलम्स कहते हैं इसे end से सुचित किया जाता है देखें यह लाइन देखिए यह उपर से नीचे वाला लाइन है तो इस लाइन को हम लोग कॉलूम्स कहेंगे कॉलूम्स कॉलूम्स अस्तम कहेंग पर्टिकल लाइन्स आर कॉलूम्स ठीक है 36 रेखाओं को पंक्तियां कहते हैं उदागर रेखाओं को अस्तम कहते हैं तो आप लोग पंक्ति और अस्तम को समझ गए है ना यह है आपका पंक्तियां यह है आपका अस्तम ठीक है समझ गए आप लोग इसको हम लोग M से सुचि आप जब पंक्ति समझ गए अस्तंब समझ गए तो मैट्रिक्स का मैट परिभासा लिख रहा हूं आप समझे एम पंक्तियों तर्था इन अस्तंब्भों में में एम एन संख्याओं का आयता का सजाबर एम बाई एन इसको बाई करते हैं एम बाई एन कोटी ओडर का अभिव कालाता है इसे अंग्रेजी के कैपिटल लेटर से सुचित किया जाता है चलिए इसके परिभासा में पकड़िए एम पंक्ति एन अस्तंब्भ आ एम एन संख्याओं की तीर बाद उपकरिए हमारे पास एम पंक्तियां है एन अस्तंब्भ है और उसमें एम एन संख्याओं को हम आयता का सजाब़ करके लिख देते हैं तो एम बाई एन कोटी का अभिव बन जाता है और उसी को अभिव गयते है इसे अंग्रेजी के कैपिटल लेटर से सुचित किया जाता है गंतियों से एसमॉल लेटर से सुचित नहीं करेंगे जैसे इस ए से सुचित करेंगे इस ए से सुचित नहीं करेंगे कैपिटल से सुचित करते हैं ये एसमॉल लेटर है इससे हम लोग कभी मैट्रिक्स को डिनोट नहीं करेंगे अब हमें real life का एक best example देते हैं ताकि आपको matrix इधा दिमाग में उतर जाए अब बिहार बोर में राम नाम का लगा परिच्छा दिया, मोहर नाम का लगा परिच्छा दिया राम तथा मोहर दो friends हैं, दो दोस्त हैं उसमें दिहार बोर में परिच्छा दिया और राम का marks लिख रहे हैं, राम का marks मालीजिये 77, 87, 80, 90, 45 और 60 आप सभी को पता होगा कि दिहार बोर में 6 बिशे का परिच्छा होता है जिसमें इंग्लिस का नमबर जुटता नहीं है एक, दो, तिन, चार, माल, चो, माल वह हंग्ली का है, ये संस्क्रीट का है, ये math का है, ये science का है, ये social science का है और ये English का marks है इस तम इस प्राव से ऊपर वाले पंक्ती में राम का marks लिखे हैं और नीचे वाला पंक्ती में मौहन का marks हुए हैं अब यह मैट्रिक्स हुआ कि नहीं मैट्रिक्स अगर होगा तो हमको पता चलना चाहिए कि उसमें रो कितना है उसमें कॉलूम कितना है मतलब इस तरह का लाइन कहे हो है इस तरह का लाइन कहे हो है यह पता चलना चाहिए आपको और से देखिए पता चलता है आपको देखिए आपको खाट के देखिए चस्मा उदार के देखिए चस्मा लगा के देखिए जैसे अत्मा करें तैसे देखिए लेकिन देखिए आपको इस सजावन में इस तरह के लाइन का एहसास होता है इस तरह के लाइन का एहसास हो खन दूब का दूब है को आटवां है और रांक वहाद लिखा गया और चुछ इंह सु सहबूँ सुच मेर्ण सुराइब गईW love में मुहर्ण का यू लिखा गया देधि centrus कि यहिंदी का नम्बर है यह Son Spirit का नंबर है यह Math का नंबर है यह आपका Science का नंबर है यह आपको Social Science का नंबर है यह आपको Inglis का नंबर है ठीक है? चलिए तो यह 70 और 80 मी हिंडी का मार्ठ है 70 आया राम को ठीक है है हिंदी में उसी जगा 82 आया मोहन को हिंदी में तो 70 और 82 जो है वह कहां का सदस है कॉलम नमबर एक का 60 और 84 जो है संस्क्रीट का मार्श है मैट्रिक्स के सब्दों में क्या बोलेंगे कि यह दूसरे कॉलूम में लिखा गया है साथ और 84 संस्क्रीट का नमबर है मैट्रिक्स के सब्दों में बोलेंगे कि यह दूसरे कॉलूम में लिखा गया है सीटू का सदस है और सी और 33 मैट का नमबर है जो तीसरे कॉलूम में लिखा गया है साइस का नंबर चोथे कॉलूम में, सोशल साइस का नंबर पाचवे कॉलूम में और इंग्रिस का नंबर चोथे कॉलूम में लिखा गया पहला रो में राम का मार्ग्स लिखा गया दूसरा रो में मुहन का मार्ग्स लिखा गया तब काम्तियों की संख्या दू पहलुपका में राम का मार्च, दुशार का में नहां का मार्च अस्टम्हो की संख्या, यानि न का मार्च, चौब 1,2,3,4,5,6 1,2,3,4,5,6 आभ यो की कोटी, कोटी का मतलब यहां देखिए कोटी होता है M, by M, मतलब रो पहली आ कॉलूम बाद में इसमें दू गो और चाओ सम्ख्राव का कॉलूम बाला। हम इसको बोलते हैं दू गो रो बाला चाओ को कॉलुम बाला। अभी हो कि शंख्या इसमें अवयव का है गोला गृली के यह इत डो टीज scos साथ, आठ, नौग, दस, इसमें बारह वो अवेद को सजाया गया है तो अभी वो कुछ भी नहीं है बस संख्याओं का आयताकार सजावत है उसमें रो की संख्या और कॉलूम की संख्या असपस्ट होनी चाहिए नद्जी में इससे जादा कुछ नहीं है तो उमीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो समझा गया होगा तो अगले वीडियो में हम लोग टाइप्स ओप मैट्रिसेज लेकर आएंगे मैट्रिस के बहुत से फरकार होते हैं जो कि बारे किलास के चात्र चात्रों को पढ़ना है तो हम अगला वीडियो बहुत जल लेकर आ रहे हैं तो तक परते रहे हैं और चैनल पर बढ़े रहे हैं धल्ले बात